सो वेलकम बैक गाइस, मेरा नाम अमलान है और आज के इस मेक नॉलेज फ्री कैंपेन में हम देखेंगे ओला इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में आप किस प्रकार अपना पिकअप एड्रेस सेट कर सकते हैं। आइए इसको शुरुआती तौर से करते हैं। सबसे पहले तो जाहिर सी बात है कि आप प्ले स्टोर में जाके ओला एप्लीकेशन को जो है इंस्टॉल करोगे और फिर उस ओला एप्लीकेशन में अकाउंट क्रिएट करके आप उसको ओपन करोगे। हमारा ऐप एक्चुअली थोड़ा सा पुराना, आइए इसको अपडेट कर लेते हैं, नया वर्जन में देखेंगे इसको। ऐप जो है इंस्टॉल हो चुका है, जैसे कि हमने बताया हमने ऑलरेडी ओला में अकाउंट क्रिएट कर रखा है। अगर आपको उसके बारे में जानना है तो आप हमारा वो ट्यूटोरियल देख सकते हैं। फिलहाल ये है ओला का ऐप इंटरफेस। जैसे कि आप जानते ही होंगे, इसमें हम राइड बुक्स करते हैं और अगर आपको आसपास कहीं जाना है तो आप डेली राइड बुक करते हैं। अगर आपको गाड़ी जो है कई जगहों पे जाना है तो आप रेंटल्स यानी एक दो घंटे के लिए बुक करते हैं, या शहर के बाहर जाना है आपको तो आप आउट स्टेशन बुक करते हैं। हर एक चीज़ पे हमने अलग अलग ट्यूटोरियल्स बना रखा है। अगर आपको उनमें से किसी एक चीज़ के बारे में जानना हो तो हमारे एंड स्क्रीन या कार्ड्स को ज़रूर देखें। खैर आइए अब आगे बात करते हैं। आप देख सकते हैं दो प्रमुख चीज़ जो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं वो है योर करंट लोकेशन, यानी आप यहाँ पे ही आपका पिकअप डालेंगे, यानी जहाँ से आप चाहते हो कि आपको पिक किया जाए, और यहाँ पे डेस्टिनेशन यानी जहाँ पे आप चाहते हैं कि आपको ड्रॉप किया जाए। तो ये दो चीज़ जैसे आप एंटर करते हो उसके बाद आपको राइट ऑप्शंस सिलेक्ट करने को कहा जाता है। तो यहाँ पे आप जैसे आप प्रेस करते हो या टाइप करते हो या क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देखोगे एड्रेस डालने के लिए एक छोटा सा टेक्स्ट जैसा एंट्री के लिए बॉक्स आ जाता है। तो जैसे मुझे अपना यहाँ पे ना एंट्री करना है ब्लॉक वन जनप्रिया, तो अक्सर आप पाओगे कि योर करंट लोकेशन भी है। होता क्या है कि जैसे कि इस फ़ोन में अगर हमने लोकेशन ऑन रखा है तो योर करंट लोकेशन से ये मेरा खुद का जो करंट लोकेशन है वो पकड़ लेगा। लेकिन अक्सर लोगों ने बोला है कि इसमें ना कई वक्त गाड़ी जो है घूमती रहती है और सही लोकेशन पर आ नहीं पाती, इसलिए बेटर मैं जो समझता हूँ कि आप अपना जो एरिया है उसका एड्रेस दे दीजिए। तो जैसे कि मेरे यहाँ पे block one Janapriya Nile valley building का नाम है, तो आप दोगे और अगर मान के चलिए कि ये चीज़ जो है ऑलरेडी मैप्स में है तो आपका जैसे आप एड्रेस एंटर करते हो तो धीरे धीरे ना आपको दिखाई देगा कि वो लिस्टिंग है, तो आप उस लिस्टिंग को सिलेक्ट कर देंगे तो आपका ये पिकअप सिलेक्ट हो गया। अब नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका डेस्टिनेशन, हालांकि ये ट्यूटोरियल हमने सिर्फ पिकअप के लिए बनाया था, लेकिन आइए इसको दिखाई देते हैं क्योंकि ये भी बिल्कुल वैसे ही है। इसमें भी जैसे मेरे को आज कीर्ति महल जाना है, है ना, तो मैं जैसे कीर्ति महल डालता हूँ तो कई सारी चीज़ें आ जाती हैं, कोई गुजरात में, कोई यहाँ हुआ, मेरे को वहाँ नहीं जाना, मुझे कीर्ति महल जाना है यहाँ पे बी एच एल हैदराबाद में। जैसे मैं पूरा डालता हूँ तो आप देख सकते हो कि एक ही एड्रेस दिखाई दे रहा है, मुझे यहाँ ही जाना है। अब जैसे कि हमने बताया था, आप पिकअप और अपना ड्रॉप, ये दो चीज़ें जैसे आप दे देते हैं तो हम डेली बुक कर रहे हैं तो डेली के जो राइड ऑप्शंस हैं, mini, micro, sedan, book any यानी मिनी, प्राइम, प्राइम सेडान, इनमें से कोई भी एक गाड़ी जो भी अवेलेबल होगी, इसलिए इसको एनी बोला जाता है, कोई भी हो सकता है इनमें से, वो आपको मिलेंगी। तो जो भी आप चाहते हो कि राइड हो चाहते हो आप उस राइड को सिलेक्ट करके आप बुक करते हो। तो मैं यहाँ पे इंश्योरेंस नहीं करना चाहता, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये बता भी रहा है कि कितने लोग अलाउड है। कुछ लोगों का ये डाउट होता है कि अगर हम तीन लोगों को लेके जाए तो क्या हमें जो किराया आता है, मान के चलिए किराया यहाँ पे दिखाता है तीस रुपये, तो क्या हमें आ, तीन लोगों का अलग अलग देना है? नहीं, आपको एक तीस रुपये ही देने, गाड़ी आपके लिए ही बस आ रही है, वो गाड़ी में आप चाहे खुद जाए चाहे आप तीन लोग को लेके जाए। ये गाड़ी का नंबर जो आपको दिखाई दे रहा है वन एट टू ज़ीरो, यहाँ से आप ड्राइवर को भी कॉल कर सकते हैं। और दूसरा ये जो seven seven six five O T P है, तो पिकअप पे जब ये ड्राइवर जी आते हैं मोहम्मद अब्दुल, ये गाड़ी को लेके सिल्वर एक्सेंट, आपको उनको ये नंबर देना होगा सेवन सेवन सिक्स फाइव। जब तक आप ये नंबर नहीं देते वो गाड़ी को शुरू नहीं कर पाएंगे, इसलिए इसको स्टार्ट ओटीपी कहा जाता है। यानी गाड़ी शुरुआत करने के लिए ये वन टाइम पासवर्ड उनको ओला के गाड़ी में पंच इन करना होता है, है ना। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आपको ये दिखाना चाह रहा था कि कैसे आप स्टार्ट या पिकअप एड्रेस अपने ola app के नए इंटरफेस में आराम से ढाल सकते हैं। अगर आपको हमारा आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाए रखें नोटिफिकेशंस के लिए, और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ और परिवार वालों के साथ ज़रूर शेयर करें। जैसे कि आप समझते हैं, गाड़ी जो है हम पिकअप जैसे जो एड्रेस पे दिए उसी एड्रेस पे ये गाड़ी अब आने वाली है, यानी अब मुझे वहाँ पे पिकअप पे जाना है। ज़रूरी नहीं कि मैं घर का ही एड्रेस देता, हो सकता है कि मैं कोई शॉपिंग मॉल का भी पिकअप देता, मम्मी है वहाँ पे, मम्मी बोल रहे तुम मेरे लिए बुक करा दो, तो मैं वहाँ से पिकअप एक एड्रेस देता और यहाँ के लिए घर के लिए देता, और मम्मी को बोलता कि आप पिकअप में चले आइए, ये ये गाड़ी आ रही है और ये ये ड्राइवर फलाना ठिकाना इनका नंबर है और सारा चीज़ है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अगर कुछ भी डाउट है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख भेजें। Thank you so much. मैं अमलान आप लोग से अलविदा लेता हूँ।